दुबोलिया छेत में फैली सर्जु नहर से किशानों के खेतों में नहीं पहुँच पा रहा पानी किशान प्रसान आपको बता दें कि तुबोलिया विकास खंड के अंतरगत विभिन गाउं में फैली सरजु नहर में में माइनर में पानी होने के वाजूद भी खेतों में नहीं पहुँच पा रहा है। लेकिन या पानी हमारे खेतों तक नहीं पहुच पा रहा है जिसके चलते हम लोगों को मजबूर हो करके महंगे दामू पर डीजल डार करके धान की सिचाई करने के लिए मजबूर हैं यह तस्वीरे से तोर पर आप दुबूलिया छेत के नहर की देख पा रहा हैं जहां पर न किया नाम है नाम राजिंदर से खेट की सिचाई हो पा रही नहीं नहीं कि दहास्ते नहीं हो पा रहा है इधर से नाली से क्या दिक्कत है नाली टूट गया hints नहार में जो बानी है पानी का लेबल obt ciąम तो नहीं है है लोगो θेए पानी कम हो गया इसलिए नहीं कम पा रही है कि पानी जितना नहर की ग्रोथ में पानी होना चाहिए कि किसान को पानी मिल सके उस लेबल से पानी नहीं है दो फुट नीचे ही बाहरा है पानी जिसे खेत पानी नहीं पहुंच पारा है नहीं खेत में पानी नहीं पहुंच पारा है खेट में सूखा पड़ा है आईशे में किसान जो है धान की सुरच्चा कैसे कर रहे हैं तो बहुत परिसानी है किसान सामने संक्ट हो गया है बहुत बड़ा संक्ट है अब नहीं नहीं आ रहा है तो पड़ा सूखा पड़ा है किसान डीजल से बर रहे हैं और नहीं है इसने पानी चलने से कुछ पानी नहीं जाता आपके छेत में बारिस का क्या हाल है बताएए तो द्धान की सिचाई कैसे हो रही है नहार में पानी है कि नहीं है और बिद्धुत भी नहीं मिल पा रही है राज के सब परेशान रहते हैं बारा एक बजलाईट आता है बुचुर बुचुर कट जाता हार में साथ जी आपने सुना किशानों का दर्द क्या है किशान सूखे की मार जिल रहे हैं बारिस उस अस्तर की नहीं हो पा रही है जिसे किशानों के धान की फसल में पानी लग जाए नहर की ये हालत है कि नहर आप देख पा रहे हैं जहां पर नहर में पानी कम होने के चलते किसानों के खेट तक नहर का पानी नहीं पहुंच पा रहा है जिससे किसान काफी प्रफान है अच्छी खबरों को पाने के लिए हमारे फेस्बूक पेज पर योग यूटूब चैनल पर बने रहें तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद